हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवम द्विवेदी और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा चैनल GYANODAY के गुरु जी। बच्चों, चैप्टर नंबर थ्री आव्यूह को आज हम लोग यहाँ पे इसके एक्सरसाइज 3.2 से पहले पहले जो आपके इंपॉर्टेंट वाले उदाहरण हैं उनको करने वाले हैं। लेकिन हम समझेंगे कि आव्यूहों का गुणनफल कैसे किया जाता है, इसका मतलब दो आव्यूह कैसे आपस में गुणा किए जाएंगे। बच्चों, अगर आपको लगता है कि हाँ गुणा करना बहुत आसान है तो हाँ गुणा करना बहुत आसान है, लेकिन अगर आपने आज का ये वीडियो देख लिया तो शायद आपको आसान नहीं बहुत ही आसान लगेगा सब कुछ, क्योंकि आव्यूहों को गुणा जो करते हैं हम लोग ना, वो थोड़ा सा ट्रिकी टाइप का भी होता है कि अगर आपका माइंड सेट नहीं है तो आप इनके गुणे में गलती कर ही देंगे बच्चों। चलिए फिर आज के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं, क्योंकि गुरुजी है तो संभव है। पिछले वीडियोस को देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आपको लिंक मिल जाएगी, जाके वहां से आप लोग देख सकते हैं। शुरू करते हैं बच्चों। तो सबसे पहले हम एक उदाहरण लेके इसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है, ताकि आप लोगों को बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएं, ठीक है। एक उदाहरण लेके हमने यहाँ स्टार्ट किया। मैंने यहाँ लिखा कि एक कोई आव्यूह है सिक्स नाइन और टू और थ्री। उसके बाद बच्चों एक कोई दूसरा आव्यूह है और वो आव्यूह है बच्चों टू सिक्स जीरो। मैं कुछ इंपॉर्टेंट वाले पॉइंट आपके साथ शेयर करूंगा जो शायद आप लोगों को इससे पहले किसी ने शेयर नहीं किए होंगे, ठीक है। तो बच्चों ये हमारे पास एक आव्यूह है, ये हमारे पास दूसरा आव्यूह है। कहा गया है कि इन दोनों आव्यूहों को आपस में गुणा कीजिए। अब आपको लगता होगा अरे बहुत सिंपल है, छह को दो के साथ करेंगे, फिर नौ को छह के साथ करेंगे, फिर यार जीरो को किसके साथ करेंगे। मन में सवाल आया कि नहीं आया? हाँ ये सवाल आएगा, ठीक है, क्योंकि जोड़ना बहुत आसान था आव्यूहों को, गुणा करना थोड़ा सा कठिन है, लेकिन ये कठिन और हो जाता है जब आप इसको ध्यान से नहीं देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखो करेंगे क्या। सबसे पहले मैंने यहाँ देखा कि जो पहला आव्यूह है, इस पहले आव्यूह की कोटि क्या है। कोटि कैसे निकालते हैं? पहले हम पंक्तियों की संख्या देखेंगे, तो पहली पंक्ति, दूसरी पंक्ति, इसका मतलब इसमें दो पंक्तियां हैं और दो ही हमारे पास बच्चों क्या है, स्तंभ है। इस पे आते हैं, पंक्तियां देखी, ये पहली पंक्ति, ये दूसरी पंक्ति, स्तंभ हमारे तीन है, तो इसका मतलब इसकी जो कोटि है वो है कितनी बच्चों, दो गुणे तीन है। अब शिवम सर आपको यहाँ पर एक ऐसा इंपॉर्टेंट वाला नोट बताने वाले हैं जो आपने शायद नहीं देखा होगा। बच्चों दो आव्यूहों का गुणा हम तभी कर पाएंगे जब पहले आव्यूह के स्तंभों की संख्या, ध्यान से सुनिएगा, पहले आव्यूहों के स्तंभों की संख्या दूसरे आव्यूहों के पंक्तियों की संख्या के समान होगी। क्या कहना चाहते हैं सर? बच्चों सर ये कहना चाहते हैं कि आपके पास मान लीजिए एक कोई आव्यूह है और ये आव्यूह आपके पास ऐसे है और इसकी जो कोटि है वो है m गुणे बच्चों m गुणे n, ठीक है। फिर उसके बाद एक दूसरा कोई आव्यूह है और वो आव्यूह है बच्चों b बराबर कितना, b और i और j, ठीक है। ये मान लीजिए कि आपके पास आव्यूह है बच्चों, ध्यान से सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसकी जो कोटि है वो n गुणे कितना है बच्चों, p, ये नोट में लिखना।
तो इसके पीछे का और इसके आगे का, मतलब पहले आव्यूह के स्तंभों की संख्या दूसरे आव्यूह के पंक्तियों की संख्या के अगर समान नहीं है तो हम लोग इनका गुणा नहीं कर पाएंगे। ठीक, ये परिभाषित नहीं हो पाएगा गुणा। अब बच्चों आपने गुणा कर लिया, मान लीजिए कि अभी हम लोग करके देखेंगे, हम आपको तरीके बताएंगे। तो इसमें जो मिलेगा, मान लीजिए कि वो आपको सी मिला, ठीक, और उसके बाद आई और जे ये मान लीजिए कि आपको मिलता है, ठीक, ध्यान से सुनना बच्चों, ये जो आपको मिलता है इसकी कोटि फिर कितनी होगी, ये भी तो सवाल आता है ना। तो बच्चों m गुणे n किया, फिर n गुणे p करेंगे तो n से n खत्म और m और p कोटि का हमें आव्यूह मिलने वाला है। कुछ समझ में आया? M और p मतलब m into M P कोटि का हमें आव्यूह मिलेगा जो हमें गुणा करने के बाद मिलेगा। ये नोट में लिख लेना बच्चों। अब आपको इतना तो समझ में आ ही गया होगा कि संभव तभी है जब हम लोग क्या करेंगे, इनके स्तंभों की संख्या इनकी पंक्तियों की संख्या समान होंगी तब। क्लियर हुआ इतना? चलिए हम लोग इसको आगे करना शुरू करते हैं। ध्यान से देखो, ये हमारे पास आव्यूह है, ये कैसे करते हैं गुणा देखो। अब आपने आप समझ गए होंगे कि दो गुणे दो है, ये दो गुणे तीन है, इसका मतलब ये दो ये दो खत्म हो जाएगा, दो गुणे तीन आव्यूह, दो गुणे तीन कोटि का एक आव्यूह हमें मिलने वाला है। देखो हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ लिखेंगे ए बी, और उसके बाद बच्चों ध्यान से देखना, पहले आव्यूह के ये जो सिक्स लिखा हुआ है, पहले आव्यूह के पंक्तियों की जो पंक्तियों में अवयव हैं, बहुत ध्यान से सुनना, पहली आव्यूह, पहले आव्यूह के पहली पंक्ति के अवयव को दूसरे आव्यूह के पहले स्तंभ से पहले स्तंभ के अवयवों से गुणा करते हैं। फिर से सुनिएगा, पहले आव्यूह की पंक्तियों के अवयव को दूसरे आव्यूह के स्तंभों के अवयवों से क्या करते हैं, गुणा करते हैं और उनको आपस में जोड़कर बनाते हैं हम लोग एक, तब हमारा ज्ञात हो पाएगा यहां वाला अवयव। देखो कैसे करते हैं, देखो हमने क्या किया, सिक्स, मैंने कहा पहली पंक्ति के पहले आव्यूह के पंक्तियों के अवयव को, पहली पंक्ति के अवयव, तो सिक्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे टू के साथ, सिक्स इंटू टू। फिर पहली ही पंक्ति के जो हमारा ये दो, ये आपको दिख रहा है ना पहली पंक्ति का दूसरा अवयव, तो ये नाइन है और नाइन और उसके बाद सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन इंटू सेवन हो जाएगा, इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे बच्चों। क्लियर हुआ? अब क्या करेंगे, इतना तो हो गया। अब इसी के बाद ये हमने कर लिया ना, अब पहली पंक्ति के जो भी हमारे अवयव हैं उनको हम इनके साथ गुणा करेंगे, फिर यहां लिखेंगे बच्चों। तो कुछ क्लियर हो रहा है? तो हम सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे किसके साथ, सिक्स के साथ, फिर नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग बच्चों नाइन के साथ, इतना हो गया। अब सेम फिर से वहां करेंगे, सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे जीरो के साथ और उसके बाद नाइन को मल्टीप्लाई करेंगे एट के साथ, और फिर से हम लोग मल्टीप्लाई करके उनको ऐड करके लिख देंगे।
तो कुछ आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत ईजी है। अब यहाँ आ जाओ, दूस-, पहले आव्यूह के दूसरी पंक्ति के अवयवों को दूसरे आव्यूह के स्तंभों के साथ गुणा करना है, मतलब इधर से पंक्ति लेनी है, उधर से हमें स्तंभ लेना है। ठीक, देखो तो बच्चों दो को दो के साथ करेंगे गुणा और उसके बाद तीन को सात के साथ गुणा करके जोड़ देंगे। एक समझ में आ गया तो सारे कर लोगे। फिर दो को छह के साथ गुणा करेंगे और तीन को नौ के साथ गुणा करेंगे। फिर दो को जीरो के साथ गुणा करेंगे और तीन को आठ के साथ गुणा करेंगे। ठीक, अब देखो ये हो गए हमारे पास बारह और ये हो गए सत्ताईस, बारह और उसके बाद हम लोग, और सॉरी तिरसठ, ठीक है मुझे तीन दिख रहा था, तिरसठ में हम लोग बारह को जोड़ देंगे बच्चों, तिरसठ में बारह हम लोग जोड़ देंगे, आंसर आएगा बच्चों पचहत्तर। फिर छः चार छत्तीस और नौ नौ इक्यासी, इनको आपस में जोड़ देंगे, आंसर आएगा बच्चों हमारे पास एक सौ सत्रह। ये तो जीरो हो जाएगा तो हमारे पास आंसर आएगा बहत्तर बच्चों। फिर दो दूनी चार और, अ, तीन सते इक्कीस हो गया, चार इक्कीस जोड़ दिया, आंसर आ गया पच्चीस। छः दूनी बारह और नौ त्रिक सत्ताईस, ठीक है, बारह और सत्ताईस को आपस में जोड़ लेंगे बच्चों हम लोग, उनतालीस हो जाएगा। वहां से आंसर आएगा बच्चों कितना, चौबीस। इस तरीके से देखिए ये मैंने आप लोगों को बताया कि गुणा कैसे करते हैं, तो कुछ समझ में आया होगा। देखो 3.2 एक्सरसाइज आप लोग बहुत आसानी से अब लगा लोगे क्योंकि हमने आपको दो बेसिक वीडियो इसके ऊपर दे दिए हैं। ठीक है यार, एक बात बोलना चाहूंगा मैं आप लोगों से, एक दो बच्चे हैं जो अभी कमेंट पे कमेंट किए जा रहे थे। अभी आ, कल एक बच्चे ने कमेंट किया कि सर आपने डायरेक्ट तीसरा चैप्टर स्टार्ट कर दिया मैथ का, क्या आपको फर्स्ट चैप्टर नहीं आता है? बच्चों जो आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ निस्वार्थ भाव से कर रहा हूँ। मैं तो शायद ही कभी बोल दूँ कि आप मेरे वीडियो को लाइक कर दो, या मैं तो हमेशा ये बोलता हूँ कि आपको जो करना है वो कमेंट करके बताओ, ठीक, क्योंकि मैं बहुत लॉयल टाइप का इंसान हूँ। मैं बिल्कुल ये नहीं सोचता कि मेरा अपना क्या फ़ायदा है, ठीक। तो अगर मैंने आप लोगों को फर्स्ट चैप्टर नहीं पढ़ाया है तो शायद आपके बारे में ही कुछ सोचा होगा, ठीक है। आप, आप लोग बार-बार अगर उसके लिए फोर्स कर रहे हैं तो मैं बता देता हूँ। एक्चुअली मैं आप लोगों के लिए, अ, डिजिटल बोर्ड मैंने ख़रीदा है, डिजिटल बोर्ड, और, अ, आज जो है वो आज का, आज आपका डेट है एट्थ जून, और एट्थ जून को ही वो आना था, लेकिन एक दिन पहले ही आ गया, सेवन्थ जून को ही आ गया, और वो अभी आ चुका है। इसीलिए मैंने सेवन्थ जून को कोई क्लास नहीं दिया था क्योंकि मैं टाइम शाम को वहाँ पे था, वो डिलीवर होना था बच्चों। और आज एट्थ जून है, मैं आज पूरे दिन से ट्राई कर रहा था कि आज ही बोर्ड का सेटअप हो जाए, आज ही, अ, सेटअप हो जाए, क्योंकि जो सेटअप कर रहे हैं वो दिल्ली से आ रहे हैं, उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो वो डेमो वगैरह भी देंगे हम लोगों को, मतलब, अ, हम लोग को सिखाएंगे, हम लोग को मीन्स हमें सिखाएंगे आके कि कैसे करना है, क्या करना है। इसलिए मैं आज के दिन पे केवल मैथ्स की क्लास दे पा रहा हूँ, ठीक है। अभी मेरी उनसे बात हुई और, अ, मैंने पूछा कि कब आएंगे आप, तो उन्होंने बोला कि शाम हो जाएगी छः बजे, और छः बजे मुझे कहीं जाना रहता है, तो फिर इस वजह से मैंने वो बोला कि ठीक है आप आज मत करो, नेक्स्ट डे आना। तो कल वो आएंगे, कल सेटअप करेंगे। बस बोलना बच्चों मुझे ये है आपसे कि मैं निस्वार्थ भाव से आप लोगों के लिए हूँ, ठीक है, आप लोग भी निस्वार्थ भाव से रहिए। और अगर इस तरीके से कमेंट करोगे ना तो फिर कम अच्छा लगेगा मुझे, क्योंकि एक ने बच्चे ने किया कि फर्स्ट चैप्टर आपको नहीं आ रहा है क्या, ठीक है, आपने थर्ड चैप्टर डायरेक्ट स्टार्ट कर दिया। तो बस यही बोलना चाहेंगे कि आप लोगों के लिए ही किया गया, क्योंकि फर्स्ट चैप्टर में क्या था कि वहाँ छोटी-छोटी चीज़ें बहुत सारी थी, ठीक है, जिनको मैं पहले से अगर लिख के लाऊंगा तो शायद बेटर एक्सप्लेन कर पाऊंगा आप लोगों के लिए, कि फिर वहाँ पे मैं एक छोटे-छोटे से सिंबल बना के, अरे ये फिर रह गया, फिर वो रह गया, फिर वो रह गया, ऐसे पूरा एक साथ हम पूरा NCERT को उठा के आपको एक एक पॉइंट क्लियर करेंगे तो शायद आप लोगों को ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा, ठीक है। तो बस अभी यही सरप्राइज़ था जो मैं रिवील नहीं करना चाहता था। कल मिलते हैं हम लोग डिजिटल बोर्ड के साथ, ठीक है, सुबह। तो चलो, उम्मीद है कि इतना आप लोगों को समझ में आया होगा। और ये सब अगर पॉसिबल हो पाया है तो सिर्फ आप लोगों के प्यार की वजह से ही, मैं भूला नहीं हूँ कुछ भी, ठीक है। और अगर ये डिजिटल बोर्ड आ पाया है तो सिर्फ आपके प्यार की वजह से और आपके सपोर्ट की वजह से। तो बस यूँ ही सपोर्ट करते रहिए, अपना प्यार यूँ ही हमें बनाए रखिए मेरे ऊपर, और बस मैं आप लोगों के साथ हमेशा हूँ, ठीक। चलो, उम्मीद है कि आव्यूहों का गुणा करना हमें आप लोगों को आया होगा, ठीक। ये जो नोट मैंने कराया है इसको आप लोग जरूर कर लीजिएगा। ये जो मैंने उदाहरण अभी आपको यहाँ पे लिख के बताया था, ये आपकी, आपके बुक का एग्जाम्पल नंबर 12 था, ठीक है। तो इसके जरूर से जरूर आप लोग जो है अपनी कॉपी पे नोट डाउन कर लीजिएगा बच्चों, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं कुछ और, ध्यान से सुनना बच्चों। अब हम आपको बताते हैं आव्यूहों के गुणन की आक्रम विनिमयता। मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि आव्यूहों के, इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू हम आपको बताएंगे। आव्यूहों के गुणन की, बहुत अच्छे से सुनना, गुणन की आक्रम विनय विनिमयता, ठीक है, बहुत अंग-, हिंदी में बहुत अजीब अजीब से नाम है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं non cumulative of multiple of, uh, multiplication of matrix, ठीक है। अब बच्चों एक चीज मैं बताता हूं, जैसे हम एक उदाहरण लेते हैं, मान लो हमने दो मैट्रिक्स लिया, बहुत अच्छे से सुनिएगा। मान लो हमने एक मैट्रिक्स ए लिया और ये हमारी मैट्रिक्स है ए आई जे, और उसके बाद एक मैट्रिक्स हमने और लिया और ये मैट्रिक्स है हमारी बी, और जिसमें हमने लिखा कि बी आई जे, ठीक है। अब आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक, आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया और मल्टीप्लाई करने के बाद आपने देखा कि ये ए और बी आपस में, जब आपने ए लिखा, ए बी निकाला और बी ए निकाला, तो पॉसिबल है कि ये दोनों समान आ भी जाएं और पॉसिबल है कि ये दोनों समान आए भी ना। दोनों चीजें हैं क्योंकि ये पॉसिबिलिटीज हैं। अब ये कैसे, किसके ऊपर डिपेंड करेगा, ध्यान से देखो बच्चों।
ए बी मान लो आपने निकाला और बी ए निकाला, ठीक है, गुणा करके आपस में निकाल लिया। अब यह जरूरी नहीं है कि जो ए बी का मान आया हो वो बी ए के मान के बराबर हो, ऐसा कोई भी जरूरी नहीं है। पॉसिबल है कि आ भी सकता है, बट ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि हाँ जो ए बी का मान आएगा वो बी ए के मान आए के बराबर आएगा। क्योंकि आप लोग हमेशा देखे होंगे कि अगर पाँच को मैं तीन के साथ गुणा करूं तो पंद्रह आता है, तीन को पाँच के साथ करूं तो भी पंद्रह आता है बच्चों। लेकिन आव्यूह में ऐसा नहीं होता है, आव्यूह में ऐसा नहीं होता है। अगर आप एक आव्यूह को दूसरे के साथ गुणा करोगे तो हो सकता है कुछ और आंसर आए, और दूसरे को करोगे तो कुछ और आंसर आए। समझ रहे हैं आप लोग? तो ये नहीं हो सकता है। अब इसको एक उदाहरण के थ्रू लेकर हम लोग समझेंगे, ठीक है, एक उदाहरण के थ्रू समझेंगे बच्चों। चलिए, और हो सकता है कि पॉसिबिलिटीज हैं, ये मेरी क्लास जो है वो लास्ट क्लास हो आज इस बोर्ड पे, ठीक है। अभी हम इसको समझने की कोशिश करते हैं एक उदाहरण के थ्रू। एक उदाहरण नंबर हमारा तेरह है, ठीक है, उसके थ्रू हम लोग इसको समझेंगे। सबसे पहले ए बराबर हमारे पास दिया हुआ है एक माइनस दो तीन हो गया, उसके बाद माइनस चार दो और पाँच हो गया, ठीक है, ये हो गया बच्चों। और उसके बाद एक दूसरा आव्यूह दिया हुआ है बी बराबर, ठीक है, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया और दो और एक हो गया। ये हमारे पास दो दिए हुए हैं। सबसे पहले हम ए बी ज्ञात करते हैं और हम लोग बी ए ज्ञात करेंगे। अब बच्चों एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो मान लीजिए एमसीक्यू आया और आपसे पूछा कि इनको गुणा कीजिए और एक ऑप्शन दे दिया उसमें कि परिभाषित ही नहीं है, तो पहले आपको गुणा करने से पहले ये जरूर चेक करना है कि अगर हम ए को बी के साथ गुणा करेंगे तो जो मुझे ए बी मिलेगा उसकी कोटि कितनी होगी। ये चेक करना यार बहुत ज्यादा जरूरी है बच्चों। चेक करते हैं, इसकी कोटि पहले निकालते हैं, पहली और दूसरी। तो बच्चों दो गुणे दो पंक्तियां हैं और हमारे पास तीन स्तंभ हैं। इसको देखते हैं, तीन पंक्तियां हैं और हमारे पास दो स्तंभ हैं। इसका यह मतलब हुआ कि अगर मैंने ए बी निकालने के लिए ट्राई किया, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, तो तीन तीन कैंसिल, दो गुणे दो का एक मैट्रिक्स आएगा, दो गुणे दो की एक मैट्रिक्स आने वाली है। ये बात पहले ही आपको पता चल गई, ठीक। तो ये सारी चीजें मैं आप लोगों को हमेशा बताता रहता हूं कि भाई अगर यहाँ पे आप आए हो तो आप कुछ बेटर ही सीख के जाओगे और आपको मैं घुमाऊंगा नहीं कि यार ये भी पॉसिबल है वो भी पॉसिबल है, सिंपल से आपको लेके चलूंगा। देखो इसको कैसे करेंगे, मैंने आपको करने के कुछ तरीके बताए थे। मैंने आपको क्या बताया था कि पहले आव्यूह की जित जो पंक्ति है पहली, उसके सभी अवयवों को जो आपके दूसरी दूसरे आव्यूह के स्तंभों के स्तंभों के पहले स्तंभ के अवयवों के साथ गुणा कर लो। फिर से सुनो, पहले आव्यूह की जो पहली पंक्ति है उसको उसके अवयवों को गुणा करना है दू, आ, दूसरे आव्यूह के पहले स्तंभ के अवयवों के साथ, ठीक। तो पहले एक को दो के साथ गुणा करना है, फिर दो को चार के साथ गुणा करना है तो माइनस दो को गुणा करना है चार के साथ, फिर तीन को दो के साथ गुणा करना है, ठीक। फिर सेम काम करना है, अगर मुझे ये निकालना पड़ जाए, मान लो पहले मैं ये निकालना चाहूँ, पहले ये ना निकालना चाहूँ, तो क्या करूंगा, तो बच्चों इनको गुणा करोगे इसके साथ, समझ रहे हैं ना आप लोग। तो पहले हम ये निकालेंगे, तो देखो एक को गुणा करेंगे हम लोग किसके साथ, अब देखो पहला इसके साथ हो चुका है, अब इसके साथ करेंगे, एक को तीन के साथ, माइनस दो को पांच के साथ, और उसके बाद तीन को एक के साथ, ठीक, इतना समझ में आया। अब माइनस चार को दो के साथ करोगे, माइनस चार गुणे दो करोगे, फिर उसके बाद माइनस चार को दो के साथ गुणा कर लिया, दो को चार के साथ करोगे, दो को चार के साथ, फिर पांच को दो के साथ करोगे, ठीक, पांच को दो के साथ। अब माइनस चार को तीन के साथ करोगे, ठीक है, और दो को तीन पांच के साथ करोगे, और बच्चों फिर पांच को एक के साथ करोगे। इतना आया समझ में? इसको जो गुणा भाग सब कर लेते हैं। देखो तीन दूना छह हो गया बच्चों, तीन दूना कितना हो गया, छह हो गया, और दो हो गया, छह दो आठ हो गए, और ये आठ हो गया, इसका मतलब आंसर यहां से जीरो आएगा। समझ गया कि नहीं? ठीक, इस पे आ जाओ, तीन एकम तीन हुआ, फिर तीन एकम तीन हुआ, जोड़ के छह हो गए, यहां से आया दस, वो भी माइनस का, तो चार आंसर आएगा, वो भी माइनस का आएगा बच्चों। यहां पे आ जाओ, दो दूनी चार हुआ, पांच दूनी दस हुआ, दस चार, सॉरी दो चार को आठ हुआ, पांच दूनी दस हुए, अट्ठारह हुए, अट्ठारह में माइन-, ये माइनस के आठ हो गए, यहां से आंसर दस आएगा। यहाँ पे आ जाओ, पांच दूनी दस हुआ, पांच एकम पांच हुआ, पंद्रह हो गया, पंद्रह में बारह चले गए, तीन उत्तर आएगा यहाँ से। ठीक, तो इस तरीके से मैंने ये तो निकाल लिया, और ये हमारा जो आंसर आया है वो कितना आया, जीरो माइनस चार दस और तीन, ये मैंने यहाँ लिख लिया है बच्चों। अब क्या करेंगे शिवम सर, ये हो चुका, मिटा रहा हूं मैं इसको, ठीक। अब हम लोग निकालेंगे बी ए, फिर से सुनिएगा, अब हम क्या निकालेंगे बच्चों, बी ए निकालेंगे। ए बी तो निकाल लिया, अब बी ए निकालते हैं। अब देखो बी ए कैसे निकालेंगे यार, बी ए निकालने के लिए मुझे सबसे पहले इनको अच्छे से लिखना पड़ेगा, बी को पहले और ए को बाद में, तभी आपको समझ में आएगा, अन्यथा नहीं आएगा। ठीक है, तो मैं पहले बी को लिखता हूं फिर ए को लिखता हूं। ठीक, पहले बी को लिखते हैं। तो हम लोग क्या निकाल रहे हैं बच्चों, बी ए निकाल रहे हैं। कैसे निकालेंगे, बी को लिखेंगे पहले, दो तीन चार पांच दो और एक। मैं अपना एक्सपीरियंस सिर्फ शेयर करता हूं आपके साथ, बाकी कुछ नहीं करता। इसको देखो, एक हो गया, माइनस दो हो गया, तीन हो गया, माइनस चार हो गया, दो हो गया और पांच हो गया। अब देखो बच्चों, इसका जो कोट है वो दो गुणे तीन है। ये तीन को दो, देखो दो पीछे दो यहाँ पे, गुणा हो पाएगा? हाँ ये गुणा हो पाएगा, ये बात तो क्लियर हो गई कि हाँ गुणा हो पाएगा। ठीक, जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए आप लोग।
एक्चुअली मार्कर जो है वो नीचे गिर गया था, दो से दो, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, बी ए करेंगे, ठीक। दो को पहले हम इसके साथ, देखो क्या करेंगे, इसको गुणा करना है इसके साथ, फिर इसको गुणा करना है इसके साथ, फिर इसको गुणा करना है इसके साथ। सुनिएगा, इस दो इनको गुणा करना है इनके साथ, मैट्रिक्स जो आएगी तीन गुणे तीन की आएगी, ठीक। तो दो को पहले एक के साथ गुणा करना है, तो दो गुणे एक, फिर इसी दो को गुणा किसके साथ करना है, वो माइनस चार के साथ करना है। तो देखो दो को एक के साथ किया, तीन को इसके साथ करना है, ठीक है। तो तीन गुणे माइनस चार करना है, ठीक। इतना समझ में आया आप लोगों को। इसके बाद बच्चों क्या करना है, एक्चुअली ये मार्कर जो होते हैं अगर इसमें जरा से भी हवा लगी ना तो ये सूख जाते हैं, इसलिए इनको कैप से बंद करके रखना पड़ता है, और वो कैप ही यहाँ से मेरे पास से खो गया था, ठीक है। अच्छा मुझे एक बात बताना, जिस तरीके से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, ये समझ में आ रहा है कि नहीं? अब आप लोगों को वीडियो थोड़े बड़े-बड़े मिलेंगे, क्योंकि अगर बोर्ड आ गया है तो इसका ये मतलब है कि उसका हम लोग फ़ायदा तो उठाएंगे ही, ठीक है। और बस कुछ दिन रिकॉर्डेड करेंगे और फिर उसके बाद हम लाइव आ जाएंगे, ठीक है। लाइव आ जाएंगे, लेकिन लाइव मैं तभी आऊँगा, मैंने एक दिन आप लोगों को बोला भी था कि शिवम सर लाइव तभी आएंगे जब उनको लगेगा कि हाँ अब लाइव आने के बाद कोई समस्या नहीं आने वाली, तभी लाइव आएंगे और उसको स्टार्ट करेंगे एक छोटे स्टेज के साथ। पहले टेंथ के कुछ सेशंस को लाइव करूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, फिर इलेवेंथ के, फिर ट्वेल्थ के, ऐसे ही आगे जाऊंगा मैं, ठीक, ताकि आप लोगों को रिकॉर्ड, क्योंकि लाइव करने लगता हूँ फिर, फिर मेरा सारा ध्यान लाइव में लग जाता है। ऐसा तो है नहीं कि शिवम सर चार है, है ना, मेरा सारा ध्यान लाइव में लगता है, फिर मैं एक्सपेरिमेंट करने लगता हूँ और मैं ये फिर पीछे चली जाती है आपकी पढ़ाई। और रिकॉर्डेड में आप देख रहे हो जब से मैंने घर पे शिफ्ट किया सब कुछ, तब से तब से सब बेटर ही चल रहा है बच्चों। तो ये हो गया गुणा। अभी दो को करेंगे यार, इसके ये पहला हो गया भाई, दो तीन का इनके साथ हो चुका, अब दो का इसके साथ, तो दो गुणे ये माइनस दो, ठीक। अभी तीन को दो के साथ, ठीक, अब दो को इसके साथ, फिर तीन को पांच के साथ। देख लो मैं कैसे कर रहा हूं बच्चों, ठीक। अब उसके बाद ये जो आपको दो तीन, ये हम लोगों ने दो तीन का इनके साथ सबके साथ हो चुका है इसका मतलब पहली जो, जो हमारा रिजल्टेंट आव्यूह आएगा ना, मतलब रिजल्टेंट जो हमारा मैट्रिक्स आएगा, जो मेरा आंसर वाला आएगा, उसके हमने पहली पंक्ति के सारे अवयवों को निकाल लिया। अब यहाँ आ जाओ, अब इस पे आते हैं चार, अभी चार पांच ये सब बेचारे कोरे कोरे हैं, इनको भी गुणा करना है। या चार को एक के साथ करो, चार गुणे एक, फिर पांच को चार के साथ करो तो पांच गुणे माइनस चार, ठीक, फिर चार को दो के साथ करो, चार गुणे माइनस दो, एक बार समझ के सारे कर लोगे। पांच को दो के साथ करो, पाँच के दो के साथ। ठीक, इतना समझ में आया ना, क्लियर हुआ आप लोगों को? ये सारा हो रहा है। अभी चार को तीन के साथ करोगे, पाँच को पाँच के साथ करोगे, चार को तीन के साथ करोगे, पाँच को पाँच के साथ करोगे। ठीक, यहाँ आ जाओ, दो को एक के साथ करोगे, दो गुणे एक, फिर एक को चार के साथ करोगे, एक गुणे माइनस चार। ठीक, देख लो पीछे से ये सारा मैच करता हुआ चला आ रहा है बच्चों। ठीक, आ यहाँ आ जाओ, ये हो चुका है। दो को दो के साथ करेंगे, दो गुणे माइनस दो। अभी एक तरीका और बताएंगे आपको, एक को हम दो के साथ करेंगे और दो को तीन के साथ, एक को पाँच के साथ, दो को तीन के साथ, इसको मिटा दूं क्या बाद में, हम मुझे याद है क्या आया हुआ आंसर। दो को तीन के साथ और एक को पाँच के साथ। देखो एक बात बताऊं, जब ऐसे करोगे ना, देखो ये सारे मैच कर रहे हैं, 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 ये सारे मैच कर रहे हैं और ये सारे मैच कर रहे हैं। और अब जरा मैं इनको अगर हटा दूं तो जरा ध्यान से देखना, दो तीन दो तीन दो तीन, फिर चार पाँच चार पाँच चार पाँच चार पाँच, दो एक दो एक दो एक, ये तरीके हैं। अभी आगे आगे चलो तो मेरे साथ, लिखना ही नहीं पड़ेगा, दिमाग लगाना ही नहीं पड़ेगा, मैं डायरेक्ट बता दूंगा आप लोगों को कि आंसर क्या आएगा। अभी आगे बढ़ो तो ठीक। अभी तो हम स्टार्ट कर रहे हैं, अगर मैं पहले ही ट्रिक पे चला जाऊंगा ना तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा फिर। अब बच्चों इसको देखो करते हैं, दो एक कम दो, और यहां से आया बच्चों तीन को चार के साथ गुणा करना है, तो बारह बारह दो, हमारा आंसर यहां से कितना आएगा, दस आएगा। लिख दूं मैं डायरेक्ट, अब सारे आंसर लिख देता हूं मैं आंसर डायरेक्ट, ठीक है। दस आया माइनस का, फिर दो आया, फिर इक्कीस आया, फिर सोलह आया, दो आया, सैंतीस आया और माइनस दो, माइनस दो और ग्यारह। ये आया मेरा किसका आंसर, बी ए का आंसर आया। अब एक बात बताओ, बी ए का जो आंसर आया है, जो ए बी का आंसर आया है, क्या वो दोनों सेम है ना? यार वो दोनों सेम है ही नहीं। वो सेम क्यों नहीं है? क्योंकि जो मेरा बी ए था उसकी जो मैट, ये बी ए जो आया था, अभी बताता हूं मैं, रुक जाओ। ये बी ए जो आया है उसका कोट कितना है, वो तीन गुणे तीन का है। जो ए बी आया है उसका कोट कितना है, वो दो गुणे दो का है। तो समान कैसे हो सकते हैं? ये दोनों तो असमान अवयव है ना, आव्यूह है ना। इसका मतलब दो ऐसे आए हैं जो हमारे असमान हैं। इतना समझ में आया? इस तरीके से हम लोगों ने इतनी सारी चीज़ें जो है वो कर ली हैं। मुझे नहीं लगता कि ये आप लोगों को प्रॉब्लम हुई होगी, सब समझ में आया होगा या नहीं आया होगा पता नहीं, ठीक है। अब मैं एक ऐसा उदाहरण लेके आपको कुछ और दिखाने के लिए कोशिश कर रहा हूं जो आपकी आंखें और खोलेगा, ठीक। अब आप सोचोगे सर कैसे, सब बताता हूं मैं आपको अभी। अभी तो हमने कहा ना कि ये मैं क्या कर रहा हूं, ये मैं क्या क्या कर क्या रहा हूं, एनालिसिस आपके साथ चल रहा है, आपके साथ मैं यहां पे डिस्कशन कर रहा हूं, मैं क्लास नहीं ले रहा, ठीक। अब यार एक ऐसा उदाहरण लेते हैं जो आपकी आंखों को और थोड़ा खोलेगा, ध्यान से देखना बच्चों। एक हम ऐसा आव्यूह लेने जा रहे हैं, एक हम ऐसा आव्यूह लेने जा रहे हैं बच्चों, ध्यान से सुनना। एक ऐसा आव्यूह ए बराबर जो है एक जीरो जीरो दो, ठीक, एक ये सब निष्कर्ष निकल रहे हैं। मैंने पहले में आपको बताया कि पहले आव्यूह के स्तंभों की संख्या दूसरे आव्यूह के पंक्तियों की संख्या के समान नहीं होगी तो गुणा नहीं हो पाएगा। दूसरा में मैंने आपको बताया कि अगर, अगर बच्चों ए बी आपने निकाला, बी ए निकाला, तो ये दोनों बराबर नहीं आ रहे हैं। तो मैंने ये भी साथ में बोला था कि जरूरी नहीं है, हो सकता है आ भी जाए, बट जरूरी नहीं है, आप हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सकते कि भाई पांच गुणे तीन पंद्रह होता है, तीन गुणे पांच भी पंद्रह होगा, ऐसा नहीं है। अब भी एक आव्यूह और लिया मैंने, तीन हो गया, जीरो हो गया और जीरो हो गया और उसके बाद आठ हो गया। इनको देखो यार, इसके लिए सबसे पहले हम ए बी ज्ञात करते हैं, ध्यान से सुनना, ए बी ज्ञात करते हैं। देखिए बच्चों ए बी ज्ञात करते हैं, कैसे ज्ञात करेंगे? एक को तीन के साथ गुणा करेंगे और जीरो को जीरो के साथ, फिर एक को जीरो के साथ करेंगे और जीरो को आठ के साथ करेंगे, फिर जीरो को तीन के साथ करेंगे और दो को जीरो के साथ करेंगे। फिर से सुनिए ना, जीरो को तीन के साथ करेंगे और दो को जीरो के साथ करेंगे, दो को जीरो के साथ करेंगे, फिर जीरो को जीरो के साथ करेंगे और दो को किसके साथ करेंगे, आठ के साथ करेंगे। ध्यान से देखो, दूसरे आव्यूह को देखो जरा ध्यान से, दूसरे आव्यूह को तीन जीरो जीरो आठ, देखो ध्यान से, तीन जीरो तीन जीरो और उसके बाद आ, मैंने बोला था ना, यहां पे आ जाओ एक मिनट, जीरो को तीन के साथ करेंगे और दो को जीरो के साथ करेंगे। देखो हाँ, तीन जीरो जीरो आठ, तीन जीरो जीरो आठ और उसके बाद देखो एक जीरो, फिर उसके बाद एक जीरो, देखो ये वाला एक जीरो एक जीरो, फिर एक जीरो, फिर उसके बाद दो दो आ, मतलब जीरो दो जीरो दो जीरो दो। अब इस पे मैं एक ट्रिक बना के आपको दे दूंगा अगले वीडियो में। यहां से आंसर निकालोगे तीन आएगा, फिर उसके बाद वहां से आएगा जीरो आंसर आएगा, फिर यहाँ से भी जीरो आएगा और वहां से सोलह आएगा। ये मैंने निकाला बच्चों। तो ये हमारा आंसर आया है किसका, ये आंसर किसका आया है बच्चों, सॉरी कुछ मिस्टेक हो गया क्या, सब सही तो है ना? हाँ सही है, सही है। अगर मैं इसको यहाँ चार कर दूं, ध्यान से सुनना, तो यहाँ भी चार हो जाएगा। एक्चुअली फिर आपके बुक का उदाहरण मैच नहीं करेगा, इसीलिए कर दिया, तो यहाँ आठ आएगा, ठीक है। तो ये अभी देखो सब ठीक है। अगर ये ए बी निकाला है, इसी तरीके से यार बी ए निकाल के देखो, बी ए का जो आंसर आएगा वो भी सेम आएगा, निकाल के देखना। इस केस में ये दोनों बराबर हो गए, इस केस में ये दोनों आपस में क्या हो गए, बराबर हो गए बच्चों। तो मुझे नहीं लगता कि आपको आव्यूह में कुछ भी अभी तक समस्याएं हो रही हैं, ठीक। अभी तक लगता है कि कोई भी समस्या नहीं हुई होगी, ठीक। आप लोगों को I think इतना समझ में आया होगा। अब आव्यूहों का जो गुणन होता है, इनके कुछ गुणधर्म हैं। हेडिंग डालोगे आव्यूहों के गुणन के कुछ गुणधर्म। तो देखते हैं कि पहला नियम क्या है बच्चों। जो पहला नियम है वो है साहचर्य नियम। देखो साहचर्य नियम क्या कहता है, ये तो मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था कि इसे हम लोग अंग्रेजी में एसोसिएटिव लॉ कहते हैं बच्चों, एसोसिएटिव लॉ। यार ये क्या होता है एसोसिएटिव लॉ बच्चों? अगर हम ए और बी को पहले गुणा कर लें और सी को हम लोग उसके बाद में गुणा करें, फिर उसके बाद बी को सी को पहले गुणा कर लें और ए से बाद में गुणा करें। देखो ये बात बताऊं, ये तभी संभव हो पाएगा जब इसको गुणा करने पे इसको गुणा करने पे आंसर समान आएंगे। तो कभी संभव है, कभी संभव नहीं है, वही हाल है, कभी खुशी कभी गम, है ना। तो ये भाई कभी संभव हो पाएगा, कभी भी संभव नहीं हो पाएगा। तो यहां लिख लो आप लोग, यह, यह आ, हमेशा संभव नहीं है, ये बात लिख लो बस, ठीक है। एग्जाम में थोड़ी आने वाला है, बस ये आपको माइंड में रखना है अपने, ये हमेशा संभव नहीं है, ये बात याद रखना। ये तभी संभव है जब इसका एल एच एस साइड जब आर एच एस साइड के इक्वल होगा, जब संभव है, नहीं तो नहीं है। आते हैं दूसरा, अभी इंडिकेट हुआ है कि मेरा कैमरे का जो मेमोरी है वो फुल होने वाला है, वीडियो रुक ना जाए उससे पहले मुझे वीडियो एंड करना भी है। दूसरा बच्चों देखो, दूसरा जो है हमारा वो है वितरण नियम। अब वितरण नियम को हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, लिख लीजिएगा जिसको भी लिखना है। ये कहता है कि अगर ए को, पहले आपने इस तरीके से देखा होगा, क्या लगता है आपको, ए को बी के साथ करेंगे तो ए बी आएगा, ठीक। फिर उसके बाद बी को ए को सी के साथ करेंगे, तो अगर ये किया ये किया अलग अलग, फिर जोड़ा इस तरीके से, इसको निकाला तो आंसर सेम आएगा, ये हमेशा संभव है, ठीक। इसमें ही एक और भी है, उसको बताते हैं आपको मैं। वो हमारा ये है कि अगर ए बी किया आपने, बाद में सी है, और उसके बाद आपका फिर ए सी, और फिर बी सी। ये तभी संभव है। यहाँ भी लिख लो कि ये हमेशा संभव नहीं है बच्चों, ठीक है, कि ये हमेशा संभव होगा ऐसा जरूरी।
बच्चों कुछ तकनीकी समस्या होने के कारण इसके आगे का वीडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाया है, तो इसके आगे का वीडियो हम लोग अपने पार्ट नंबर पाँच में कंप्लीट करेंगे। तो पार्ट नंबर पाँच को देखना मत भूलिएगा, क्योंकि इस वीडियो के बाद आने वाला है। ठीक है, bye bye, take care, thank you so much.